नमस्कारम, आप सभी को गनेश चतुर्थी की शुपकामनाई गनेश जी, बुद्धी के एक बहुत ही उचे स्तर के प्रतीक है उनमें ऐसी बुद्धी है जो सभी बाधाओं को तोड़ सकती है और तभी विविगनेश्वर है इस अस्तित्व में जीने का सबसे बुद्धिमान तरीका यही है हर चीज के साथ एक होना, एकत्व और योग में होना योग में जीना इसका मतलब ही यह है कि सबसे उची बुद्धी वही है जब बुद्धी का इस्तेमाल दुनिया से अलग होने के लिए नहीं बलकि स्रिष्टी के साथ एक होने के लिए किया जाए आप सभी को ये गनेश चतुर्थी हमारे पर्यावरण को ध्यान में रखकर मनानी चाहिए ये बहुत जरूरी है क्योंकि गनेश जी बुद्धी के प्रतीक है गनेश जी के नाम पर ऐसे नासमझी करना बिलकुल गलाथ है क्योंकि हमारी इस धर्थी के पर्यावरण के खिलाफ होना यही हमारी सबसे बड़ी नासमझी है तो परंपरा यही है कि हम बिना तपी हुई गीली मिटी या बाजरे या चावल के आटे से गनेश जी की एक मूर्ती बनाकर उनकी पूजा करते हैं पर एक सप्ताह, एक पकवाड़ या एक महीने और थोड़े और समय बाद हम उस मूर्ती को ले जाकर किसी जील, समुद्र या नदी में विसर्जित कर देते हैं और भगवान घुल जाते हैं हम एक भगवान बनाते हैं और उनके आसपास उत्सव करते हैं वे हमारे जीवन के सबसे महतुपूर्ण हिस्से और हमारी हर चीज का आधार बन जाते हैं हमारा भोजन, हमारी पसंद, सब कुछ उनी के बारे में होता है पर उसके बाद जब समय आता है, हम उन्हें पानी में विसर्जित कर देते हैं और उन्हें घोल देते हैं ये एक लौती ऐसी संस्कृती है जो आज भी जागरुख है कि भगवान हमने बनाए है तो आप सभी लोग जो इस विधान को करते हैं, जो देवता का आवाहन करके उनके साथ रहते हैं और उनका आशिरवात पाकर उन्हें विसर्जित कर देते हैं मेरी कामना है कि आप सब इसे पूरी भागीदारी, उत्सव की भावना और भक्ती के साथ करें मेरी कामना है